श्री मा सारदा देवी के जीवन की कुछ घटनाओं का संकलन सन 1890 में रामकृष्ण संग के छठे अध्यक्ष विरजानंद श्री रामकृष्ण की सन्यासी संतानों के संस्पर्ष में आए वराह नगर मठ में वे उनी के बीज रहते तथा ठाकुर मा स्वामी जी की बाते सुनते स्वामी जी पश्चिम में धर्म प्रचार में व्यस्त थे किंतु श्री रामकृष्ण की लीला संगिनी श्री मा जैरामबाटी में स्थूल शरीर में ही थी स्वामी विरजानंद तब तरुन ब्रह्मचारी काली कृष्ण का मन श्री मा के दर्शन को व्याकुल हो उठा सु अवसर भिया पहुँचा जगधात्री पूजा के अवसर पर स्वामी सारदानंद के साथ वे जैरामबाटी को चले जैरामबाटी पहुचकर उन्होंने चरंट स्परश कर श्री मा को प्रणाम किया श्री मा ने भी सनेह से उनकी ठुड़ी का स्परश किया उन सभी को पाकर श्री मा के आनंद की सीमा न रही क्या करें, कहां ठहराएं, क्या पका कर खिलाएं, कुछ समझ ही नहीं पा रही थी दिन राज श्री मा उनके आराम को लेकर चिंतित रहती दोनों वक्त उनके लिए स्वयम विभिन्न व्यंजन पकाती श्री मा इतने अच्छे अच्छे पकवान बनाती और इतने स्नेह मनुहार से खिलाती कि प्रति दिन काली कृष्ण प्रायह दुगुना खाडालते वहाँ खाना इतना सुस्वादू और मधुर लगता कि कहा नहीं जा सकता मानो नैसरगी कुछ हो अभी भी मानो मुह में स्वाद लगा हो उन बातों का स्मरण बाद में करते हुए स्वामी विर्जानंद कहते थे महा आनंद में काली कृष्ण के दिन कटने लगे बालक होने के कारण श्री मा की व्यक्तिगत फर्माईशों का भार भी उन पर पढ़ने लगा जिसके कारण वे श्री मा के पास अबाद रूप से अंतहपुर में जा पाते थे बीच बीच में स्वामी सारदानंद चीलम की आग लेकर आने के लिए काली कृष्ण को श्री मा के पास भेचते किन्तु बेटे के हाथ क्या आग देनी चाहिए इसलिए श्री मा पहले चिम्टे से उठा कर आग जमीन पर रग देती फिर काली कृष्ण को उठा लेने को कहती इस प्रकार हर क्षण श्री मा की स्नेह सुधा का आस्वादन कर काली कृष्ण आनंद विभोर हुए रहते इसके पश्चाद जगधात्री पूजा निर्विग्न संपन्न हो गई काली कृष्ण ने जितनी महनत की उतना ही आनंद भी पाया पूजा के कुछ दिन बाद ही स्वामी सारदानंद वा काली कृष्ण सहित चार जनों को मलेरिया हो गया श्री मा की चिंता का कोई अंत नहीं केबल कहती हे मा क्या होगा सारे बच्चे पड़े-पड़े कष्ट पा रहे हैं गाव ऐसा है कि दूद साबुदाने के लिए दूद भी नहीं मिलता विरजा नंद ने लिखा है श्री मा स्वयम हाथ में लोटा लेकर घर घर जाकर उनके लिए दूद भीक्षा कर लाती जिसके पास जितना मिल जाए पाव, आधपाव, छटाक भर, घूम घूम कर ले आती और बीच पीच में आकर दर्वाजे के बाहर रहकर हाल चाल पूछती वहाँ क्यास नेह और करुणा मईद रिष्टी थी कुछ दिनों में ही सबका ज्वर ठीक हो गया और श्री मा की स्नेह सेवा से सभी स्वस्त हो उठे वहाँ रहने से ही श्री मा की दुष्चिंता और परिश्रम बढ़ेगा एवं मलेरिया का फिर आक्रमण हो सकता है यहाँ सोचकर श्री मा की अनिच्छा के बावजूद सारदा नंद जी ने कोलकाता लोटने का निश्चाई किया दो पहर को खा पी कर जब सब बैल गाड़ी पर चढ़े तो एक मरमस पर्शी दृष्य उपस्थित हुआ श्री मा खिड की दर्वाजे के सामने आकर खड़ी हुई देखा उनकी आँखों से अविराम अश्रुधार बह रही है रो रो कर आँख मुह लाल हो गए थे उनका कष्ट देखकर काली कृष्ण और अन्य सभी का रिदय भी व्यथित हो उठा बेबी अपने आसू न रोक पाए बैल गाड़ी जब चल पड़ी तो थोड़ी दूरी तक श्री मा भी पीछे-पीछे आने लगी रोकने पर भी सुना नहीं मानो बच्चों को किसी भी प्रकार विदाई न दे पा रही हो ताल पोखर पार होकर गाड़ी गाओं के बाहर विस्तृत मैदान में पहुची काली कृष्ण ने पीछे घूम कर देखा श्री मा ताल पोखर के पास ही खड़ी है जब तक गाड़ी आँखों से ओजल नहीं हुई श्री मा वैसे ही खड़ी उन लोगों के ओर देखती रही काली कृष्ण अवाखो सोचने लगे ऐसा अकल्पनी असनेह क्या अपनी मा भी दे सकती है घर की मा को तो खूब प्यार कर चुका हूँ वे भी कितना सनेह करती थी किन्तु ये तो जन्म जन्मांतर की मा है चिर कालिक अपनी मा